दोस्तों आपने स्टार प्लस का लोग प्रिया शो रुख जाना नहीं तो देखा ही होगा जिसकी कहानी एक साधारर से लड़की पर आधारित है जो की अपने लक्षे को हासिल करने के लिए काफी मेहनत करती है लेकिन उसके लक्ष में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तब आत जाता है इस सीरियल में सभी कलाकारों ने अपने अबने को अच्छे से निभाया और वे पॉपलर हो गई उन्हीं कलाकारों में से एक थी सांची माधूर जिसे निभाने वाली अभिनेत्री ने इसे काफी अच्छे से निभाया और लोगों के बीच भी वे पॉपलर हो गई लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस सीरियल को खर्त मुए काफी समय हो चुका है पर इन भीतिर सालों में साची का किर्दार निभाने वाली अभिनेतरी आज कहा है क्या करते और कैसे दिखती है अगर आप इन बातों को जाना चाते हैं तो हमारे वीडियो को एंड तक देखिए साथ ही इस टीवी शो के लिए दोस्तो एक लाइक तो बनता है स्टार प्लस के टीवी शो रुख जाना नहीं में साची मादूर का किरदार निभाया था अभिनेतरी पूजा शर्बाने जिनका जन 3 मार्च 1990 को यूपी के लखनों में हुआ था इनकी सारी पढ़ाई भी लखनों से हुई अगर भाद करेंके अभिने करियर की तो इन्हें शुरू से ही आक्टिंग का शौक था जिसके चलते वे स्कूल टाइ में स्टेज शो किया करती थी हाला कि लखनों में पढ़ाई पूरी करने के बाद वे मुंबई आ गई जहां इन्होंने अपने सपनों को साकार करने के लिए मॉडलिंग शुरू कर दी और छोटे छोटे शोज में इन्होंने मॉडलिंग भी की और उस दोरान स्टार प्लस की बड़े शोव रुख जाना नहीं में इन्हें काम करने का मौका मिल गया और इस टीवी शोव में इन्हें सांची माथूर का किरदार मिला इस सीरियल में दर्शकों ने इनके अभिने को काफी पसंद किया जिसके चलते वे दर्शकों की चहती बन गई इस सीरियल में उनके अभिने को देख कर कई निर्माता प्रभावित हुए और इन्हें अपने सीरियल में काम करने का मौका दिया जिसे इन्होंने आसानी से accept भी कर लिया आपको बता दे कि इन्होंने तु मेरा हीरो साबधान इंडिया हला बोल प्यार तुने क्या किया ये है आज की तुझ संग प्रीत लगाई सजना जैसे कई सुपर हिट शोज में काम किया इन सभी सीरियल में अच्छा काम करने के बाद वे अचानक से टीवी इंडिस्टी से गायब हो गई इन्हें आखरी बार टीवी शोओ दिया और बाती हम में देखा गया जिसमें इन्होंने पूर्वी का किरदार निभाया था इसके बाद इन्होंने अपने लंबे समय से रहे दोस्त पुषकर पंडिस से शादी कर ली दो प्रोफेशन से डिरेक्टर है दोस्तों आज पूजा शर्मा काफी बदल चुकी है इन्हें एक नदर में आप पैचान नहीं पाओगे वे दिखने में काफी खुब सुरत और बोल्ड हो गई है अब वे दो बच्चियों के मा बन चुकी है जिनका नाम वियाना और विशिका है अब वे एक हाट पंबी बन चुकी है लेकिन अब इनका टीवी इंडिस्ट्री में आना मुश्किल है दोस्तों आपको पूझा शर्मा का किरदार किस टीवी सीरियल में अच्छा लगा आप जोर मुझे कमेंट श्क्चर में लिख कर बता है इस वीडियो के लिए इतना ही मिलता होने वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार का लिए इतना ही मिलता है झाल झाल